नमस्कार, आप देख रहे हैं Chunav Aaj Tak और मैं हूं पीयूष मिश्रा। आगामी लोकसभा चुनाव के साथ साथ कई ऐसे राज्य हैं जहां पर विधानसभा चुनाव भी होने हैं और उन चुनाव के लिए भी पार्टियों ने कमर कस ली है। चाहे हम चार राज्यों की बात करें या उनके अलावा कई ऐसे राज्य हैं जहां पर उपचुनाव होने हैं, उनको लेकर जो पार्टियां हैं, चाहे वो बीजेपी हो, कांग्रेस हो, उन्होंने अपनी अपनी तैयारियां शुरू कर दी है। आज भारतीय जनता पार्टी ने छह उम्मीदवारों के नाम हिमाचल प्रदेश में घोषित किए। ये वही छह उम्मीदवार हैं जिन्होंने कुछ दिन पहले पार्टी ज्वाइन की थी और ये वही छह विधायक हैं जिन्होंने कांग्रेस पार्टी के खिलाफ जाकर बीजेपी के राज्यसभा प्रत्याशी के समर्थन में वोट किया था। आपको बता दें कि कुछ आ, कुछ दिनों पहले आ, हिमाचल प्रदेश में राज्यसभा चुनाव हुए थे और उस वक्त राज्यसभा प्रत्याशी प्रत्याशी जो बीजेपी के थे हर्ष महाजन, उनके समर्थन में छह कांग्रेस के विधायकों ने वोट किया था, जिस वजह से बीजेपी के राज्यसभा प्रत्याशी हर्ष महाजन की वहां पर जीत भी हुई थी। इस बड़ी घटना के बाद हिमाचल प्रदेश के राजनीतिक समीकरण बदल गए थे। उस वक्त यह कयास लगाए जा रहे थे कि कांग्रेस की सरकार वहां पर गिर जाएगी। अड़सठ में से अगर हम बात करें नंबरों की तो अड़सठ विधानसभाओं में से 40 जो हैं कांग्रेस पार्टी के साथ, कांग्रेस पार्टी के विधायक हैं विधानसभा में, अब बीजेपी के 25 और बाकी जो है निर्दलीय विधायक थे। छह विधायकों ने जब बीजेपी के समर्थन में वोट किया और उनके साथ साथ तीन निर्दलीय ने बीजेपी के प्रत्याशी के समर्थन में वोट किया तो बीजेपी के प्रत्याशी की जीत हुई और ये कहा जाने लग गया कि कांग्रेस जो है अब अपनी सरकार वहां पर नहीं बचा पाएगी। और उसके बाद हमने देखा कि कैसे जो पर्यवेक्षक थे उनको दिल्ली से भेजा गया, चाहे भूपेंद्र हुड्डा हो, चाहे डी के शिवकुमार हो, और उनके साथ साथ भूपेश बघेल और कई नेता जो हैं कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता वो हिमाचल पहुंचे थे। सभी दलों से बात करने के बाद, सभी सभी फैक्शन से बात करने के बाद उस वक्त कांग्रेस पार्टी अपनी सरकार बचाने में सफल भी हुई थी और sukhvinder singh sukhu ने यह भी कहा था कि वो अपनी सरकार जो है पाँच साल तक चलाएंगे, पूरा कार्यकाल जो है वो पूरा करेंगे। हालांकि बीजेपी ये कहती रही उस वक्त कि बहुत जल्द कांग्रेस की सरकार वहां पर गिर जाएगी, ऐसा हुआ नहीं। आ, लेकिन जो संकट है सरकार पर वो अभी भी नहीं टले हैं। इन छह विधायकों की अगर हम बात करें तो अब ये बीजेपी में शामिल हो चुके हैं, इनको पार्टी ने टिकट भी दिया है, इनको उम्मीदवार बनाया है और हिमाचल प्रदेश में उपचुनाव होने वाले हैं, एक जून को वहां पर उपचुनाव होंगे। अगर अब हम ताज़ा समीकरणों की बात करें तो ना सिर्फ छह कांग्रेस के बागी बागी विधायक बीजेपी के साथ हैं, बल्कि तीन निर्दलीय जिन्होंने हाल ही में इस्तीफा भी दिया था वो भी अब बीजेपी के साथ आ चुके हैं। तो टोटल टैली इस वक्त आप पूरे विधानसभा की, की अगर हम बात करें तो बीजेपी के साथ 25 विधायक हैं, कांग्रेस पार्टी के साथ 34 विधायक हैं और साथ ही साथ जो तीन निर्दलीय हैं वो उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। तो जो नौ विधायक हैं उनकी अब वहां पर मौजूदगी खत्म हो चुकी है विधानसभा से। छह सीटों पर चुनाव आयोग ने इलेक्शंस करने का ऐलान भी कर दिया था और एक जून को वहां पर चुनाव भी होगा। छह के अलावा जो तीन निर्दलीय हैं उन्होंने इस्तीफा देकर बीजेपी ज्वाइन कर ली थी। तो छह उम्मीदवारों को टिकट बीजेपी दे चुकी है। तीन उम्मीदवारों को भी जल्द जब वहां पर आ, उनकी सीट्स पर आ, चुनाव घोषित कर दिए जाएंगे तो वहां पर भी आ, हो सकता है कि बीजेपी उन्हीं को उम्मीदवार बनाए। और बीजेपी का यह मानना है कि लोकसभा के साथ जब उपचुनाव होंगे तो ये जो नौ के नौ नौ की नौ सीट्स हैं वहां पर जो प्रत्याशी होंगे वहां पर बीजेपी की जीत इसलिए होगी क्योंकि मोदी लहर में ना सिर्फ लोकसभा में बीजेपी को काफी बढ़त मिलेगी, बल्कि साथ ही साथ जो नौ सीटें रिक्त हुई हैं, नौ उम्मीदवारों को जिनको टिकट बीजेपी आगे सोच रही है देने का, तीन उम्मीदवारों को भी, तो इन चुनाव इन इन जगह पर भी जब चुनाव होगा तो वहां पर बीजेपी की ही जीत होगी। अगर संख्या बल की बात करें उस जीत के बाद तो बीजेपी के पास 25 प्लस 9 यानी 34 विधायक होंगे। कांग्रेस पार्टी के पास भी चौंतीस विधायक होंगे, लेकिन एक जो समस्या कांग्रेस पार्टी के लिए खड़ी होगी वो ये कि चौंतीस विधायक तो होंगे ही होंगे, लेकिन एक उनमें से स्पीकर होगा, तो कांग्रेस पार्टी की संख्या घटकर तैंतीस हो जाएगी। तो बीजेपी की अगर गणित की बात करें तो बीजेपी इस गणित में कहीं ना कहीं जीतती हुई नजर आ रही है। बीजेपी का ये मानना है कि जैसे ही तैंतीस विधायक होते हैं तो कांग्रेस पार्टी की सरकार हिमाचल प्रदेश में अल्पमत में आ जाएगी और तुरंत वो वहां वो हिमाचल के प्रदेश में कांग्रेस की सरकार गिर जाएगी। साथ ही साथ बीजेपी के वरिष्ठ नेताओं का ये मानना है कि कई ऐसे कांग्रेस के विधायक हैं जो अभी भी बीजेपी के साथ खड़े हैं, चाहे हम नाराज हुए विक्रमादित्य सिंह की बात करें या उनके अलावा कुछ और ऐसे विधायक हैं जो आ, पार्टी के समर्थन में है। जिस दिन वहां पर वोट होता है, जिस दिन फ्लोर टेस्ट होता है, उम्मीद ये जताई जा रही है कि जो चौंतीस कांग्रेस पार्टी के विधायक हैं, इनमें एक स्पीकर है, बाकी बच गए तैंतीस, उनमें से भी कुछ जो विधायक हैं वो हो सकता है इस्तीफा दे दें और और बीजेपी को उससे फायदा हो। तो कहीं ना कहीं सभी समीकरणों को साधते हुए बीजेपी इस वक्त ये सोच रही है कि विधानसभा चुनाव और लोकसभा चुनाव साथ में होने के बाद नौ की नौ सीटों पर बीजेपी के प्रत्याशियों की जीत होगी और जीत होने के बाद कहीं ना कहीं सरकार जो है वो बीजेपी की बन सकती है। अगर हम कास्ट इक्वेशन की बात करें तो सुधीर शर्मा धर्मशाला से आते हैं, रवि ठाकुर लाहौल स्पीति से आते हैं और यहाँ पर ये जो जगहें हैं यहाँ पर कहीं ना कहीं बीजेपी का जो है वो गढ़ माना जाता रहा है। पिछली बार ओपीएस की वजह से बीजेपी को हार वहां पर फेस करनी पड़ी, लेकिन उम्मीद यह जताई जा रही है कि नौ की नौ सीटों पर मोदी लहर में बीजेपी इस बार जीत जाएगी। लेकिन एक समस्या जो इस वक्त बीजेपी के सामने है वो ये कि कई सारे ऐसे विधायक और नेता जो उन नौ सीटों पर आ, कहीं ना कहीं कयास लगाए हुए थे वो नाराज हो सकते हैं। अब सबसे बड़ा चैलेंज इस वक्त बीजेपी के सामने ये रहेगा कि उन नौ सीटों पर अपने ही नेताओं को कैसे मनाया जाए और पार्टी को इंटैक्ट कैसे रखा जाए। कैमरामैन संजीव के साथ मैं पीयूष मिश्रा, दिल्ली, आज तक।